हेलो दोस्तों, मैं हूं yogesh gupta और आपका एक नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं volkswagen virtus का, जो कि एक प्रीमियम सेडान की कैटेगरी में आती है। इस कार में आपको टोटल तीन वेरिएंट्स देखने को मिल जाएंगे, कंफर्ट लाइन, हाई लाइन और टॉप लाइन। ये आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ट्रांसमिशन में अवेलेबल है। प्राइस की बात करें तो इसका जो कंफर्ट लाइन का बेस वेरिएंट है वो पड़ेगा आपको 11.31 लाख एक्स शोरूम, और वहीं पे अगर टॉप ऑफ द लाइन आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में जाते हैं तो उसकी प्राइस पड़ेगी 15.99 लाख एक्स शोरूम। और इसी में एक और वेरिएंट है जिसमें 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन देखने को मिलता है और वो डीएसजी ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ आता है, उसकी प्राइस पड़ेगी आपको 18.41 लाख एक्स शोरूम। आपको मैं ये भी बता दूं कि इस कार को लैटिन एनकैप में टोटल फाइव स्टार्स ऑफर किए गए हैं। फिलहाल जो ये वेरिएंट खड़ा है ये है top of the line manual transmission के साथ, जिसकी प्राइस पड़ने वाली है 14.69 लाख एक्स शोरूम। कुछ इस तरह से आपको कार के फ्रंट प्रोफाइल देखने को मिलने वाली है। बड़ा सा volkswagen का लोगो, क्रोम में आपको ग्रिल मिलेगी। जो नीचे की ग्रिल है ना वो आपकी ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में है। अंडर बॉडी आप देख सकते हैं, ग्राउंड क्लियरेंस आपको 179 mm का ये कार ऑफर करती है। क्रोम का बहुत अच्छे से यूज किया गया है। हेडलाइट सेटअप की बात कर ले तो आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं, साथ में साथ आप डीआरएल्स देख पाएंगे। वहीं नीचे आपको कॉर्नरिंग फॉग लैम्प्स ऑफर किए जाते हैं और ये आपके हेलोजन में है। और साथ ही साथ देख लो कोई भी फ्रंट पार्किंग सेंसर आपको देखने को नहीं मिलेगा, कैमरा भी नहीं मिलेगा दोस्तों। ये आपके हो गए wipers, automatic rain sensing wiper आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। सनरूफ देख लीजिए, सनरूफ मिलती है और पीछे शार्क फिन एंटीना भी आप ब्लैक कलर में देख पा रहे होंगे। एक बार बात कर लीजिए इसके साइड प्रोफाइल की तो कार अच्छी खासी लंबी है, 4561 mm इसकी पूरी लंबाई है। व्हील बेस छब्बीस सौ इक्यावन एम एम का है। बॉडी लाइन पे क्रीचर्स इसके बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं, काफी अच्छे लगते हैं। बाकी आप देख लीजिए आपको रिक्वेस्ट सेंसर दोनों साइड देखने को मिलेगा और आपके डोर हैंडल पे क्रोम भी यूज किया गया है। बॉडी कलर में आपको ओ आर वी एम्स मिलेंगे with turn indicator integrated, electrically adjust कर सकते हैं आप उसको। व्हील आर्चेज आप देख लो, आपको बॉडी कलर में व्हील आर्चेज मिलेंगे। डायमंड का अलॉय है, फ्रंट में डिस्क है, रियर में ड्रम है। ये रहा आपका फ्रंट सस्पेंशन। और टायर साइज की बात करें दो सौ पाँच पचपन आर सोलह इंचेस के ट्यूबलेस रेडियल टायर आपको देखने को मिल जाते हैं। आप देख लो यहाँ पे रियर टायर में आपको ड्रम ब्रेक्स ऑफर किए गए हैं दोस्तों। बाकी विंडो लाइन पे देखो आपको क्रोम का यूज़ देखने को मिलेगा। ऊपर आपको ऑलरेडी मैं दिखा चुका हूँ, काफ़ी स्लोपी डिजाइन है और काफ़ी बढ़िया लगता है। अब आ जाते हैं एक बार इसके ना रियर प्रोफाइल पे। रियर प्रोफाइल आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगी। Volkswagen का लोगो है, नीचे आप देखेंगे तो रिवर्स पार्किंग कैमरा, दो लाइट्स ऑफर करी जाती है। virtus का ब्रांडिंग आपको देखने को मिलेगी। नीचे आपको तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स ऑफर किए जाते हैं। और ये बम्पर आपका देख लो क्रोम का है। ये रही अंडर बॉडी और साइलेंसर वगैरह आप देख लीजिए कुछ इस तरह से यहाँ पे प्लेस किया गया है। टेल लाइट सेटअप आप देख लीजिए, आपको स्मोक्ड एलईडी इफेक्ट्स देखने को मिलेगा, काफ़ी बढ़िया लगता है। और ये रहे आपके नीचे रिफ्लेक्टर। ऊपर देख लीजिए आपको वाइपर्स नहीं मिलते हैं इसमें। सेंटर माउंट स्टॉप लैंप है, डिफॉगर लाइन्स है और shark fin antenna glossy black finish में दिया गया है। बाकी आप साइड में आएंगे तो आपको यहाँ पे फ्यूल टैंक देखने को मिल जाएगा। फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 45 लीटर की। केवल पेट्रोल में ये कार आपको देखने को मिलती है। कार की पीडीआई नहीं हुई है ना, इसीलिए अभी ये सील्ड है। बूट आप चाहो तो इस की फॉब से भी ओपन कर सकते हो, ये दबा के, चाहे तो आप यहाँ पे सेंसर दबा के भी ओपन कर सकते हो। बूट स्पेस आपको 521 लीटर का मिलता है और जो बहुत ज़्यादा है। थोड़ा सा हम्प देखने को मिलेगा, बाकी इमरजेंसी ट्रायंगल, मैट किट वगैरह देखने को मिलती है।
एक लैंप है। स्पेयर टायर की बात करें तो आपको स्टील व्हील्स मिलते हैं। एक साइज़ छोटा है, पंद्रह इंचेस के हैं, देख लीजिए आप, one ninety five, sixty five R fifteen. बाकी टूल किट वगैरह आप देखिए यहाँ पे अच्छे से देखने को मिल जाएगा। रियर की सीट्स आपको यहाँ पे सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में देखने को मिलती हैं। चलिए इसको बंद कर देते हैं। अब समय है अंदर चलने का और अंदर चल के देखते हैं कि क्या क्या फीचर्स हमको यहाँ पे देखने को मिलते हैं गाइस। यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर आपको देखने को मिल जाएगा। दरवाज़ा आपका ब्लैक और क्रीम कलर बोल सकते हैं, आपको उस तरह में देखने को मिलेगा। ये सॉफ्ट है, ये भी सॉफ्ट है, बाकी सारा आपको ना हार्ड देखने को मिलेगा। सिल्वर सैटिन का फिनिश का यूज़ किया है। लॉक अनलॉक आपको यहाँ देखने को मिलेगा। बॉटल होल्डर मिलेगा, अम्ब्रेला होल्डर मिलेगा। स्पीकर की प्लेसमेंट टोटल आपको आठ स्पीकर्स मिलते हैं इस कार में। ड्राइवर सीट की बात करें तो आपको यहाँ पे मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ड्राइवर सीट ऑफर करी जाती है। प्रॉपर लेदरेट सीट्स आपको देखने को मिल जाएगी। वेंटिलेटेड है कि नहीं देख लीजिए, आपको वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिलती हैं गाइस। ये रहे आपके एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच, साथ में आपको डेड पैडल देखने को मिलेगा। ये रहे आपके हेडलाइट के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको हेडलाइट लेवलर ऑफर किया जाता है। एसी के वेंट्स कुछ इस तरह से है और बाकी देख लो कंप्लीट Dashboard कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलने वाला है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करी जाए तो फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको यहाँ देखने को मिलेगा। ये आपके फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग है, लेदर रैप्ड है, Volkswagen का लोगो है, एयरबैग की बैजिंग है। टोटल छह एयरबैग एज ए सेफ्टी मिलते हैं। इधर को आपको क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे जो उल्टी साइड में है, जर्मन कार्स। इधर आपको सारे मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स मिलेंगे, ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग वाइपर के कंट्रोल देखने को मिलेंगे, प्लस आपका ये लो बीम हाई बीम करने के लिए दिया गया है। स्टीयरिंग की बात करी जाए तो आपको इसमें टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट देखने को मिल जाएगी। कुछ चीज़ें इस कार में ना काफ़ी अच्छी दी हुई है इस प्राइस रेंज में। ये रही आपकी मल्टीमीडिया स्क्रीन, 10.1 इंचेस की इंफोटेनमेंट स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी, जिसमें आपको वैले मोड देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आपको ना यहाँ पे कुछ ऐप्स जो Volkswagen देती है वो देखने को मिल जाएंगे। ट्रैक्शन ऑफ भी आप चाहो तो यही स्क्रीन से कर सकते हो। नीचे आपका एसी के वेंट्स दिए गए हैं और यहाँ पे आपको automatic AC, fully automatic AC with air purifier देखने को मिल जाएगा। दो टाइप सी के पोर्ट ऑफर किए जाते हैं। वायरलेस चार्जिंग यहाँ पे आपको ऑफर करी जाती है। इंजन इग्निशन स्विच है, आइडल स्टार्ट स्टॉप स्विच देखने को मिल जाएगा। वेंटिलेटेड सीट्स के function, six speed manual gear box offer किया जाता है गाइस। एक बार मैं आपको इसका रिवर्स कैमरा भी दिखा देता हूँ, देख लीजिए कुछ इस तरह का रिवर्स कैमरा आपको देखने को मिलेगा। अब आप जज कर लीजिए कैसा है। एक बारह वोल्ट का सॉकेट आपको देखने को मिल जाएगा, दो कप होल्डर्स हैं, मैनुअल हैंड ब्रेक्स ऑफर किए जाते हैं। ये आपका सॉफ्ट में है और स्लाइडिंग भी है और ये इतना स्पेस आपको ऑफर किया जाता है। ग्लव बॉक्स आप देख लीजिए, वेंटिलेटेड ग्लव बॉक्स आपको मिलेगा, हालांकि छोटा है लेकिन वेंटिलेटेड है। ड्राइवर साइड में आपको कोई भी वैनिटी मिरर ऑफर नहीं किया जाता है। को पैसेंजर साइड में वैनिटी मिरर मिलेगा लेकिन लाइट नहीं है। ऑटोमेटिक I R V Ms हैं डे एंड नाइट। ये रहे आपके केबिन लाइट जो कि आपको एलईडी में दिए गए हैं। इस कार में आपको सनरूफ भी ऑफर करी जाती है, तो कुछ इस तरह से आप सनरूफ देख सकते हैं। ओपन होती है, वन टच में आप इसको ऑपरेट कर पाएंगे। लगे हाथ में इसका एंटी पिंच फीचर भी चेक कर लिया जाए।
तो देख सकते हैं एंटी पिंच फीचर इसका काफी बढ़िया से काम कर रहा है दोस्तों। High quality scratch resistance dashboard आपको देखने को मिलता है with Saguan pearl and glossy black decor inserts. चलिए अब चलते हैं सेकंड रो में और सेकंड रो के सीटिंग कंफर्ट की भी ना बात कर लेते हैं। दरवाजा कुछ इस तरह से खुलता है, ब्लैक एंड बीच कलर में, रिफ्लेक्टर आप देख पाएंगे, पावर विंडो के कंट्रोल्स, बॉटल होल्डर वगैरह आप देख पाएंगे और इंटीरियर आपका कुछ इस तरह से यहाँ पे ऑफर किया जाता है गाइज। बात करें थाई सपोर्ट की तो आपको थाई सपोर्ट एकदम सफिशिएंट मिलता है। लेग रूम और नी रूम आपको काफ़ी बढ़िया ऑफर किया जाता है। इधर आपको मैगजीन होल्डर देखने को मिल जाएगा और ड्राइवर सीट के पीछे भी आपको मैगजीन होल्डर देखने को मिल जाएगा। एसी के वेंट्स हैं, दो टाइप सी पोर्ट है, थोड़ा सा हम्प यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और पीछे से देखेंगे तो Dashboard कुछ इस तरह से मिलेगा और ये रही आपकी सनरूफ। ग्रैब हैंडल्स ऑफर किए जाते हैं। सेकंड रो में भी आपको एलईडी में केबल लाइट दी गई है। सीट की बात करें तो सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में है, कप होल्डर्स और थ्री एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको ऑफर किए जाते हैं। तीनों पैसेंजर्स के लिए सीट बेल्ट भी ऑफर किए जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट भी देखने को मिल जाता है। इस कार में आपको डुअल टोन इंटीरियर्स देखने को मिलता है जो काफी प्रीमियम लगता है। इंजन की बात करी जाए तो ये गाड़ी आपको दो इंजन ऑप्शंस ऑफर करती है, एक डायनेमिक लाइन का, एक परफॉर्मेंस लाइन का। डायनेमिक लाइन का जो इंजन है वन लीटर का इंजन है और जो परफॉर्मेंस लाइन का इंजन है 1.5 लीटर का इंजन है, ठीक है। और जो परफॉर्मेंस लाइन का इंजन है वो केवल D S G seven speed gearbox के साथ देखने को मिलेगा। और ये वाला जो आपका डायनेमिक लाइन का टॉप वेरिएंट है ये आपको मिलेगा वन लीटर टी एस I engine के साथ, जो प्रोड्यूस करेगा 115 बी एच पी की पावर और 178 न्यूटन मीटर का टॉर्क। वहीं जो आपका परफॉर्मेंस लाइन का 1.5 लीटर इंजन होगा वो प्रोवाइड करेगा आपको 150 पी एस पी की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसी ही और वीडियोस में लेके आता रहता हूं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।